हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं क्लास टेंथ साइंस के चैप्टर विद्युत के कुछ क्वेश्चन। चलिए तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा कि विद्युत धारा का एसआई मात्रक होता है। ए ऑप्शन है आपके पास वोल्ट, बी ऑप्शन है कूलाम, सी ऑप्शन है आपके पास एम्पियर और डी ऑप्शन में इनमें से कोई नहीं। तो मैं आपको बता दूं, ये ए ऑप्शन में आपको वोल्ट दिया हुआ है, यह एसआई मात्रक होता है हमारे विभवांतर का, और कूलाम एसआई मात्रक होता है हमारा आवेश का, और सी एम्पियर ये एसआई मात्रक होता है धारा का। तो आपको प्रश्न में पूछा गया है कि धारा का एसआई मात्रक क्या होता है, तो इसका आंसर होगा आपका सी। क्या होगा आंसर इसका? सी। अगला क्वेश्चन है हमारा, एक मिनट, क्या आंसर होगा हमारा? सी। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करें तो अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो में बोला गया आपको विद्युत आवेश का एसआई मात्रक होता है। ए ऑप्शन है आपके पास एम्पियर, बी ऑप्शन है आपके पास कूलम, सी ऑप्शन है आपके पास वोल्ट और डी ऑप्शन है आपके पास उपयुक्त सभी। तो इस, इस क्वेश्चन का आंसर होगा आपके पास क्या? बी। विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या होता है? कूलम। तो इसका आंसर क्या हो गया आपके पास? बी। अगले क्वेश्चन की ओर मूव करें। अगला क्वेश्चन है हमारा क्या? प्रश्न नंबर तीन, विद्युत विभवांतर का एसआई मात्रक होता है। ए ऑप्शन है आपके पास कूलाम, बी ऑप्शन है आपके पास वोल्ट, सी ऑप्शन है आपके पास ओम और डी ऑप्शन है आपके पास ओम इंटू मीटर। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था कि कूलाम हमारा एसआई मात्रक होता है किसका? आवेश का। और वोल्ट, अब आपको पूछा गया है विद्युत विभवांतर का एसआई मात्रक, किसका मात्रक पूछा गया आपको? विद्युत विभवांतर का एसआई मात्रक। तो कूलाम तो हमारा एसआई मात्रक होता है आवेश का। अगर ओम की बात करें तो ये हमारा एसआई मात्रक होता है प्रतिरोध का, और ओम इंटू मीटर की बात करें तो ये हमारा एसआई मात्रक होता है प्रतिरोधकता को। तो इसके लिए इसके बाद आपके पास बचता क्या है? बी ऑप्शन, जो कि विद्युत विभवांतर का एसआई मात्रक होता है। इसी प्रकार अगर अगले क्वेश्चन की ओर मूव करें तो अगला क्वेश्चन है हमारा प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है? किसका? प्रतिरोध का एसआई मात्रक। तो ए ऑप्शन है आपके पास एम्पियर, बी ऑप्शन है आपके पास वाट, सी ऑप्शन है आपके पास ओम, डी ऑप्शन है आपके पास उपयुक्त सभी। तो जैसा कि अभी हमने पहले क्वेश्चन में देखा था कि एम्पियर होता है वो किसका एसआई मात्रक होता है? धारा का। और वाट की बात करें तो ये एसआई मात्रक होता है हमारा शक्ति का। और आपको पूछा गया क्वेश्चन में प्रतिरोध का एसआई मात्रक, तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा हमारा सी, यानी प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है? ओम। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा प्रतिरोधकता का एसआई मात्रक होता है? ए ऑप्शन है आपके पास वाट, बी ऑप्शन है आपके पास ohm into metre, C option है आपके पास एम्पियर, डी ऑप्शन है कूलाम। तो जैसा कि आपको पता है वाट किसका मात्रक होता है? वाट शक्ति का ऐसा ही मात्रक होता है। अगर सी की बात करें हम तो एम्पियर यह विद्युत धारा का ऐसे ही मात्रक होता है। डी की बात करें तो यह होता है हमारा विद्युत आवेश का ऐसा ही मात्रक कूलाम। तो आपके पास ऑप्शन बचता है बी, यानी प्रतिरोधकता का ऐसा ही मात्रक क्या होता है? ओम इंटू मीटर। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारा बी। अगर हम बात करें कि प्रतिरोधकता को किसके, किससे लिखते हैं, तो प्रतिरोधकता को हम लिखते हैं एक चिन्ह जिसे बोलते हैं रो। किससे लिखते हैं? रो से। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर छः, एक के डब्ल्यू एच। के डब्ल्यू एच का मतलब होता है हमारा के का मतलब किलो, डब्ल्यू का मतलब वाट, एच का मतलब हॉवर, यानी एक के डब्ल्यू एच किसके बराबर होता है। तो अगर इसको हम सॉल्व करें तो ये आता है हमारा एक इंटू किलो का मतलब कितने, एक किलो में कितने ग्राम होते हैं हमारे? एक हज़ार इंटू, अगर हम बात करें एक घंटे हमारे कितने सेकंड होते हैं, तो एक घंटे हमारे सेकंड होते हैं छत्तीस सौ। अगर इसको आप सॉल्व करोगे तो आंसर आता है आपका छत्तीस इंटू दस की घात पाँच। लेकिन इसका आंसर आप देख सकते हैं ये ना हो कि अगर आप एन सी ई आर टी में देखोगे तो आपको आंसर मिलेगा तीन पॉइंट छः इंटू दस की घात छः। क्या आंसर मिलेगा? तीन पॉइंट छः इंटू दस की घात छः। यहाँ पर क्वेश्चन के ऑप्शन डी में मिस्टेक हुई है, ये दस की घात पाँच ना हो के यहाँ पर छः है। क्या है? दस की घात पाँच ना हो के दस की घात छः है। इसका आंसर होगा आपके पास डी। क्या आंसर होगा? डी। ये दस की घात पाँच ना होके क्या हो जाएगा यहाँ आपका दस की घात छः। यहाँ लिख देंगे दस की घात पाँच की जगह क्या लिख देंगे? दस की घात छः। इसका आंसर होगा हमारा डी। क्या होगा आंसर हमारा? डी। यहाँ क्या हो जाए? दस की घात छः। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करें तो अगला क्वेश्चन है हमारा के डब्ल्यू एच यानी किलोवाट घंटा किस इकाई का मात्रक है? इन चारों में से के डब्ल्यू एच किस इकाई का मात्रक है? तो ए ऑप्शन है आपके पास शक्ति, बी ऑप्शन है आपके पास वाट, सी ऑप्शन है विद्युत ऊर्जा और डी ऑप्शन है आपके पास उपरोक्त सभी।
जैसा कि आप देख सकते हैं ऑप्शन ए, ये ऑप्शन ए में आपको शक्ति दिया गया है, जो कि किसी भी भौतिक राशि का ऐसा ही मात्रक नहीं होता है, जो कि खुद में एक भौतिक राशि है। और बात करें हम बाट, और बाट की बात करें तो बाट एक मात्रक है, ये किसका मात्रक होता है? शक्ति का ऐसा ही मात्रक होता है। तो इस प्रकार हमारा ना तो आंसर ए है ना बी, और अगर ए और बी नहीं है तो आंसर डी भी नहीं हो सकता, इसलिए हमारे पास आंसर बचता है कौन सा? सी, यानी के डब्ल्यू एच किस भौतिक राशि का मात्रक है? विद्युत ऊर्जा का, इसलिए आंसर क्या हो जाएगा आपका? सी। इसी प्रकार अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करें तो अगला क्वेश्चन है हमारा, शक्ति का एसआई मात्रक क्या होता है? जैसा कि मैंने अभी बताया था आपको शक्ति का एसआई मात्रक क्या होता है, तो आप देख सकते हैं ए ऑप्शन दिया गया है आपके पास किलोवाट, बी ऑप्शन दिया गया है आपके पास बाट, सी ऑप्शन दिया गया है आपके पास एम्पियर, डी ऑप्शन दिया गया है उपरोक्त में से कोई नहीं। अगर बात करें हम शक्ति की एसआई मात्रक की, ए ऑप्शन आपको किलोवाट दिया गया है, यह होता है शक्ति का बड़ा मात्रक। अगर ऐसा ही मात्रक पूछ रहा है तो इसमें आंसर होगा हमारा बी। कौन सा आंसर होगा? बी। यदि यहाँ पर क्वेश्चन होता कि शक्ति का बड़ा निम्न में से, निम्न में से शक्ति का बड़ा मात्रक कौन सा होगा, तब आंसर होता हमारा इसका ए। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, एक ऐसा, एक ऐसा यंत्र जिसका उपयोग विद्युत धारा को मापने के लिए किया जाता है। क्या पूछ रहा है आपको? एक ऐसे यंत्र का नाम पूछ रहा है जिसका उपयोग विद्युत धारा को मापने के लिए किया जाता है। तो बात करें आपके पास ऑप्शन है ए एम्पियर, बी ऑप्शन है विद्युत फ्यूज, सी ऑप्शन है अमीटर और डी ऑप्शन है आपके पास वोल्टमीटर। तो अगर एम्पियर की बात करें तो ये हमारा ऐसा ही मात्रक होता है विद्युत धारा का, जबकि आपको विद्युत धारा मापने वाला यंत्र पूछा गया है, तो इसमें आंसर ए तो नहीं हो सकता। दूसरा ऑप्शन है हमारे पास विद्युत फ्यूज, ये भी नहीं है, एक यंत्र नहीं है। ये क्या है कि किसी भी पर्वत को अधिक धारा ग्रहण करने से बचाए बचाता है। सी ऑप्शन है आपके पास अमीटर, तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा हमारा सी। अगर बात करें डी ऑप्शन की तो डी ऑप्शन होता है वोल्ट मीटर, यानी ये पर्वत में विभवांतर को या विद्युत विभवांतर को मापने के काम में आता है। चलिए तो अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, एक ऐसा यंत्र जिसका उपयोग विद्युत धारावाहक चालक तार के सिरों पर विभवांतर मापने के लिए किया जाता है। इसमें भी आपको एक ऐसे यंत्र का नाम पूछा गया है जो कि विद्युत धारा तार चालक तार में विभवांतर मापने के काम आता है। पहले तो क्वेश्चन में पूछा गया था विद्युत धारा को मापने का काम कौन आता है, अब पूछा गया आपसे क्वेश्चन में कि विभवांतर को मापने के काम कौन आता है। तो अगर हम बात करें option A volt, option B है वोल्ट मीटर, ऑप्शन सी है अमीटर और ऑप्शन डी है विद्युत फ्यूज। तो अगर बात करें हम वोल्ट की तो यह विद्युत विभवांतर का ऐसा ही मात्रक होता है। और बात करें हम वोल्ट मीटर की, जैसा कि मैंने अभी बताया था कि वोल्ट मीटर है जो कि विद्युत विभवांतर को मापने के काम आता है, तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारा क्या, बी। अमीटर अभी आपको बताया था मैंने और विद्युत फ्यूज भी बताया था। चलिए तो अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं।
अगला क्वेश्चन है हमारा, वोल्ट मीटर को परिपथ के कौन से क्रम में जोड़ा जाता है? अब आपको पूछा गया है कि जो वोल्ट मीटर है उसको परिपथ के कौन से क्रम में जोड़ते हैं। तो जैसा कि आपको पता है कि हमारे दो क्रम होते हैं हमारे पास प्रतिरोधों को लगाने के या परिपथों को लगाने के, तो श्रेणी क्रम, एक समांतर क्रम। तो आपको पूछा गया वोल्ट मीटर को परिपथ के कौन से क्रम में जोड़ोगे, तो इसका आंसर है हमारे पास आंसर बी, यानी समांतर क्रम में। इसको आपको डायरेक्टली याद रखना है कि वोल्ट मीटर को परिपथ के कौन से क्रम में जोड़ते हैं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा कि अमीटर को परिपथ के कौन से क्रम में जोड़ते हैं। अब किसका, किसके बारे में पूछा है, अमीटर के बारे में। तो अभी जैसा कि अब हमने पढ़ा था कि जो वोल्ट मीटर है उसको परिपथ के समांतर क्रम में जोड़ते हैं, तो इसमें आंसर सी और डी तो हो नहीं सकते। अब समांतर क्रम वाला आंसर किसका है, वोल्ट मीटर को जोड़ते हैं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारे पास, ए, यानी अमीटर को परिपथ को कौन, अमीटर को परिपथ के कौन से क्रम में जोड़ा जाता है, श्रेणी क्रम में। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, विद्युत फ्यूज को परिपथ में कौन से क्रम में जोड़ते हैं? विद्युत फ्यूज को अभी जैसा कि मैंने बताया था फ्यूज के बारे में, ये एक धातु का बना हुआ तार होता है जिसका उचित गलनांक होता है। यह परिपथ को अधिक धारा के कारण होने वाली हानि से बचाता है। इसका सुरक्षा युक्ति के रूप में भी उपयोग किया जाता है। तो अब पूछ रहा है आपको कि विवान जो विद्युत फ्यूज है उसको परिपथ के कौन से क्रम में जोड़ते हैं, तो इसको परिपथ के श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। किसमें जोड़ा जाता है, श्रेणी क्रम में, यानी इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारा बी। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से कौन सा शक्ति का सूत्र नहीं है? अगला क्वेश्चन क्या है, इस क्वेश्चन में आपको पता लगाना है कि ये चारों ऑप्शन में से शक्ति का सूत्र कौन सा नहीं है। जैसा कि आपको पता है कि हम शक्ति के सूत्र पढ़ते हैं तो उसमें होता है P बराबर वी आई. क्या होता है, P बराबर वी आई. एक सूत्र पढ़ते हैं, इसी के बाद हम P बराबर आई स्क्वायर आर, क्या पढ़ते हैं, आई स्क्वायर आर. अगर इसी प्रकार बात करें तो एक सूत्र पढ़ते हैं हम P बराबर वी स्क्वायर आर. तो आप देख सकते हैं इसमें कि हमारे पास तीन ऑप्शन तो मैच हो रहे हैं, यानी तीन सूत्र तो हमारे पास मिल जाएंगे आपको एनसीईआरटी में। एक तो P बराबर वी आई, दूसरा P बराबर आई स्क्वायर आर, तीसरा P बराबर वी स्क्वायर बटे आर. अगर आप देखना चाहें तो इसमें आपको बी ऑप्शन है, क्या है, बी ऑप्शन है, तो आपका बी ऑप्शन मैच नहीं कर रहा है और आपको यही पूछा गया है कि ऐसा कौन सा सूत्र, ऐसा कौन सा ऑप्शन है जो कि विद्युत शक्ति का सूत्र नहीं है। तो इसमें आंसर हो जाएगा आपका क्या, B option, I square R. ये शक्ति का सूत्र नहीं होता है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, आई स्क्वायर आर, जो कि शक्ति का सूत्र नहीं होता है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, कि आर वन, are to तथा आर थ्री तीनों प्रतिरोध यदि समांतर क्रम में जुड़े हों, कौन से क्रम में जुड़े हों? समांतर क्रम में, तो तुल्य प्रतिरोध का सूत्र होगा। और समांतर क्रम पहली बात तो बोलते किसको हम, तो अगर बात करें हमारे पास दो पॉइंट हैं, अगर इन दोनों दोनों पॉइंटों के मध्य जितने प्रतिरोधों को जोड़ा जाएगा, इन दोनों पॉइंटों के मध्य जितने प्रतिरोधों को जोड़ा जाएगा वो प्रतिरोध आपस में क्या होते हैं, कौन से क्रम में होते हैं? समांतर क्रम में। अब इसमें क्या होता है, इस समांतर क्रम में हमारा धारा का मान प्रत्येक प्रतिरोध में अलग-अलग होता है, क्योंकि जैसे ही आप इसको बैटरी से जोड़ोगे, सपोज करो जैसे आपने ये बैटरी से जोड़ दिया, क्या कर दिया, बैटरी से जोड़ दिया, तो यहाँ से जो धारा जाएगी आई, यहाँ जाने के बाद, कहाँ, यहाँ जाने के बाद इस आई धारा के पास तीन ऑप्शन होंगे। कितने ऑप्शन होंगे? तीन। तो इसलिए हम बोलते हैं कि प्रत्येक प्रतिरोध में जो धारा होती है समांतर क्रम में क्या होती है, अलग-अलग। क्या होती है? अलग-अलग। अगर बात करें हम तो इन तीनों में जो विभवांतर होता है वो समान होता है। अगर बात करें इसमें हम जो समांतर क्रम में कुल प्रतिरोध आता है वो प्रत्येक प्रतिरोध के मान से कम आता है। और आपको इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि हम जो आर वन, आर टू और आर थ्री हैं तीनों अगर समांतर क्रम में जुड़े हों तो तुल्य प्रतिरोध का फॉर्मूला क्या होगा, यानी तुल्य प्रतिरोध का सूत्र क्या होगा। तो आप देख सकते हैं इसमें जो पहला ऑप्शन दिया गया है आपको कौन सा, आर बराबर, आर का मतलब यहाँ पर आपको तुल्य प्रतिरोध या कुल प्रतिरोध है, आर बराबर R one plus R two plus R three. ये जो ऑप्शन है ये हमारा फॉर्मूला होता है श्रेणी क्रम में तुल्य प्रतिरोध का। अगर बात करें हम बी ऑप्शन की, एक बटे आर वन बराबर एक बटे R one plus R two, तो अगर आप देख सकते हैं कि आपको कितने प्रतिरोध दिए गए हैं क्वेश्चन में, तीन, जबकि बी ऑप्शन में आपको जो टोटल प्रतिरोध है यानी तुल्य प्रतिरोध है उसको दो प्रतिरोधों के साथ दिखा रहा है। अगर यहाँ आपको बोलता कि दो प्रतिरोध हैं और हमारे समांतर क्रम में जुड़े हुए हैं तब तो आंसर आपका बी हो जाता, लेकिन इसमें कितने प्रतिरोध दिए गए हैं आपको, तीन प्रतिरोध, तो ये आंसर नहीं हो सकता। अगर तीसरे ऑप्शन की बात करें सी की, तो एक बटे आर बराबर एक बटे आर वन प्लस एक बटे are two plus एक बटे आर थ्री, तो हमारा इस क्वेश्चन का आंसर होगा सी, यानी समांतर क्रम में तुल्य प्रतिरोध का फॉर्मूला क्या होता है, एक बटे आर बराबर एक बटे आर वन प्लस एक बटे are two plus एक बटे आर थ्री। तो आज के लिए इतने ही क्वेश्चन करते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.